लो, अब तो ice network ने खुद कहा कि OKX scam exchange है। ice network के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर एक पोस्ट दिखी जिससे प्रतीत हुआ कि ice network और OKX exchange के बीच कुछ अनबन हुई है। ice network की टीम ने बड़े और बोल्ड अक्षरों में साफ साफ लिखा है कि OKX is a scam exchange, यानी OKX झूठा और मक्कार EXCHANGE है। आइए आगे पढ़ते हैं। दिसंबर में हमने अपने ice टोकन की लिस्टिंग करने हेतु एक प्रतिष्ठित EXCHANGE जिसका नाम है OKX, उसके साथ एक समझौता किया। OKX की शानदार प्रतिष्ठा के कारण हमने इस साझेदारी पर सावधानीपूर्वक विचार किया। अब इस समझौते में एक पॉइंट पाँच घंटे की एक्सक्लूसिव लिस्टिंग के बारे में था, यानी OKX exchange पर ice कॉइन के लिस्टिंग होने के बाद पाँच घंटे तक किसी और अन्य EXCHANGE पर ice कॉइन को लिस्ट नहीं करना है। और हम यानी ice की टीम इस बात पर सहमत हुए कि चलो ठीक है, पाँच घंटे तक हम इंतज़ार करेंगे और इस पाँच घंटे की समय अवधि के दौरान ice कॉइन का किसी दूसरे अन्य एक्सचेंजों पर लिस्टिंग नहीं होगा, सिर्फ OKX exchange पर ही होगा। आगे ice की टीम ने लिखा है, हम स्पष्ट करना चाहते हैं कि हमने OKX exchange को इस लिस्टिंग के लिए कोई धनराशि या ice कॉइन्स नहीं दिए हैं। वो तो OKX exchange ने हमारे प्रोजेक्ट की क्षमता को और हमारे समुदाय की ताकत में उनके विश्वास के कारण सामने चलकर हमसे संपर्क किया है। अन्य दूसरे प्रमुख एक्सचेंजों ने ice टोकन को एक साथ लिस्टिंग करने में रुचि दिखाई थी। ऐसा होने के बावजूद भी हमने OKX exchange के साथ अपनी विश्वास आधारित प्रतिबद्धता को बरकरार रखा और उन दूसरे एक्सचेंजों के प्रस्तावों को अस्वीकार किया। आगे ice की टीम ने अवाइव टोकन यानी अवीव टोकन का उदाहरण देते हुए कहा कि OKX पर अवीव टोकन के लिस्टिंग के बाद यूजर्स को कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा था, जैसे कि उनके उपयोगकर्ताओं को वेबसाइट या मोबाइल में अवाइव को सर्च नहीं कर पा रहे थे। कुछ देशों में यूजर्स OKX पर दूसरे कॉइन का तो ट्रेडिंग कर सकते थे, परंतु अवाइव का ट्रेडिंग नहीं कर सकते थे। तो भाई इसलिए इस बार हमने यानी ice की टीम ने OKX को सूचित किया और जोर देकर कहा कि हमारी लिस्टिंग के दौरान भी इसी तरह की समस्याएं नहीं होनी चाहिए। तो OKX ने इन मुद्दों को स्वीकार किया और हमें आश्वासन दिया कि उन सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लिया गया है और आपसे हम यह वादा करते हैं कि ice टोकन की लिस्टिंग के समय इंजीनियरों की एक टीम उपलब्ध रहेगी और ice टोकन की लिस्टिंग में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये वचन पाकर ice network की टीम ने अपने ऐप में और सोशल मीडिया में भी घोषणा कर दी और ऑफिशियल तरीके से OKX को प्रमोट भी किया है। आगे ice network की टीम ने कहा, हमने उपयोगकर्ताओं को अपने ice कॉइन डिस्ट्रीब्यूशन प्राप्त करने के लिए अपने खातों को OKX exchange wallet के एड्रेस से जोड़ने के लिए प्रोत्साहित किया। हमने अपने सभी चैनलों पर लिस्टिंग और OKX को बढ़ावा देने के लिए एक व्यापक मार्केटिंग अभियान भी चलाया है। अब जब OKX पर ice कॉइन का लिस्टिंग हुआ तो उस लिस्टिंग के बाद हमने अपने समुदाय से शिकायतों का अंबार मिलना शुरू हो गया, यानी भर भर के शिकायतें मिली।
ये प्रॉब्लम्स आए, जैसे कि जो यूज़र लॉगिन नहीं है उन्हें OKX website और मोबाइल ऐप पर आइस टोकन का सर्च करने पर आइस का नाम तक नहीं मिला। यहाँ तक कि लॉगिन करने के बाद भी लोगों को OKX platform पर आइस का पता लगाने में कठिनाई हुई। कई यूज़र्स को एक एरर मैसेज मिला जिसमें कहा गया था कि लोकल कंप्लायंसेस के कारण आइस के ट्रेडिंग पर रिस्ट्रिक्शंस था, यानी कि पाबंदी थी। यहाँ तक कि उन देशों में भी जहाँ OKX ने पहले कंफर्म करके पुष्टि की थी कि ऐसा नहीं होना चाहिए। ice network की टीम ने आगे लिखा है कि हमारे चीनी समुदाय को इसके अतिरिक्त कुछ और प्रॉब्लम्स भी आए, जैसे कि उनके आइस टोकन्स OKX exchange पर आए ही नहीं, यानी डिस्ट्रीब्यूशन ठीक तरह से नहीं हुआ। दूसरा कि चीनी समुदाय वाले आइस टोकन को खरीदने में असमर्थ रहे, उनको OKX की सपोर्ट टीम से भ्रमित करने वाला रिस्पॉन्स मिला, यानी OKX की सपोर्ट टीम ने चाइना के यूज़र को ये कहा कि ये भौगोलिक प्रतिबंध तो आइस टीम ने लगाए हैं, परंतु हमने तो कभी ऐसा अनुरोध किया ही नहीं और न ही उसका अनुमोदन किया, यानी कि आइस टीम ने ऐसा कोई भौगोलिक प्रतिबंध नहीं लगाया था। आगे लिखा है, एक ही देश में चार लोगों को अलग अलग प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा, जो OKX platform के प्रदर्शन में विसंगतियों को और उजागर करता है। इन चार यूजर्स में से केवल एक व्यक्ति ही आइस कॉइन खरीद सका, जबकि अन्य तीन लोग अलग अलग एरर मैसेज के कारण आइस कॉइन का ट्रेडिंग करने में असमर्थ थे और ये चारों वो कंट्री के एक ही सिटी में रहते थे। तो ऐसा क्यों हुआ भाई? आगे ice network ने लिखा है कि हमारे यूज़र्स को ये सब कुछ प्रॉब्लम आ रहे हैं, उसकी सूचना हमने तुरंत OKX की टीम को दी, परंतु अफसोस की बात यह है कि हमारे प्रोएक्टिव कम्युनिकेशन के बावजूद OKX की टीम ने ये प्रॉब्लम्स को दूर करने या सुधारने के लिए कोई ठोस कार्यवाही नहीं की गई है। तो अब ice network की टीम अपने यूज़र्स की प्रॉब्लम्स को दूर करने हेतु उन सभी उपयोगकर्ताओं से अनुरोध कर रहे हैं कि जिनको भी OKX पर जो भी समस्याएं आई है, जैसे कि आइस टोकन को सर्च करने में कठिनाई या ट्रेडिंग पर प्रतिबंध या कोई एरर मैसेज, तो वो यूज़र इस ट्वीट में बता सकते हैं। यूज़र्स को अपनी OKX ID, अपना कंट्री और OKX की सपोर्ट टीम से जो बातचीत या कम्युनिकेशन हुआ है उसका स्क्रीनशॉट यहाँ देना है, यानी ये आइस की जो ट्वीट है उसके रिप्लाई में देना है। कृपया ध्यान दें कि OKX कुछ देशों में प्रतिबंधित है, तो उन देशों में रहने वाले को ट्विटर में रिप्लाई नहीं देना है। ये वो देश की लिस्ट है जो ट्विटर में दिखती है। यहाँ एक बात कर लेते हैं कि इंडिया में तो OKX open ही नहीं होता, तो इंडिया का नाम भी इस लिस्ट में होना चाहिए, है ना, परंतु नहीं है। यानी क्या OKX झूठ बोल रहा है कि इंडिया में आइस टोकन का ट्रेडिंग कर सकते हैं? अब बताइए आपको क्या लगता है? लास्ट में आइस की टीम ने लिखा है, हम अपने समुदाय की प्रतिक्रिया को महत्व देते हैं और आपके अनुभव को बेहतर बनाने के लिए इन मुद्दों को तुरंत हल करने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं। इन चुनौतियों का समाधान करने में आपके निरंतर समर्थन और धैर्य के लिए धन्यवाद। तो मित्रों, आप समझे माजरा क्या है, मसला क्या है, यानी इश्यू क्या है। आइए आगे जानते हैं।
अब उस ट्वीट के नीचे एक यूज़र ने लिखा है कि OKX एक अच्छा EXCHANGE है, उनके साथ कभी कोई समस्या नहीं हुई, मुझे मेरे अवाइव टोकन और ice टोकन टाइम पर मिल गए थे। उसके नीचे ice की टीम ने रिप्लाई दिया है कि समस्या कॉइन को डिस्ट्रीब्यूट करने में नहीं है, OKX वालों ने हमारी ice की कम्युनिटी के लोगों के अलावा बाहर के लोगों में से किसी को भी ice कॉइन खरीदने की अनुमति नहीं दी। बहुत से लोगों ने ice कॉइन को खरीदने की कोशिश की थी और उन्हें EXCHANGE पर ice कॉइन ही नहीं मिला। तो भाई इससे तो पूरे प्रोजेक्ट को और सभी को प्रॉब्लम होता है। आगे नीचे एक और दूसरे यूज़र ने ice टीम को लिखा कि आपको आपकी कम्युनिटी को प्रभावित करने और आपके प्रोजेक्ट को नुकसान पहुंचाने से बचाने के लिए OKX से स्पष्ट प्रतिक्रिया देने का अनुरोध करना चाहिए, यानी ice की टीम को OKX exchange से बात करनी चाहिए। तो ice की टीम ने उनको भी रिप्लाई दिया कि भाई हमने तो OKX की टीम से पृच्छा की ही है, लेकिन उन्होंने हमारी कम्युनिटी के साथ वास्तव में क्या हो रहा है इसके बारे में संवाद करने से ही इनकार कर दिया है और कहा है कि ice टोकन सिर्फ उनको ही दिखाई देंगे जिनको ice का डिस्ट्रीब्यूशन प्राप्त हुआ है। यानी दोस्तों ice टोकन को ice की कम्युनिटी के बाहर के लोग OKX exchange पर खरीद नहीं सकते। हाँ, तो समस्या की जड़ ये है। ice network की ऑफिशियल ट्वीट के नीचे और भी कई लोगों की ट्वीट ऐड होती रहती है जिसे आप शांति से देख सकते हैं और सबके अलग अलग प्रॉब्लम्स हैं। लास्ट में ये यूज़र का एक रिप्लाई देखते हैं जो काम का लगा। लिखा है, मुझे OKX exchange के साथ भी यह समस्या है। मेरा OKX exchange में पिछले 60 दिनों से वेरीफाइड अकाउंट है और मैंने ice टोकन खरीदने के लिए 50 डॉलर ट्रांसफ़र करके रखे थे। जब मैंने ice कॉइन खरीदना चाहा तो OKX exchange वालों ने मेरा बैलेंस फ्रीज कर दिया। अब न मैं तो ice कॉइन खरीद सकता हूँ और ना ही बेच सकता हूँ, यानी कि ice की ट्रेडिंग नहीं कर सकता हूँ। मुझे अभी तक कोई ice टोकन भी नहीं मिला है। उसके साथ ये स्नैपशॉट भी उस यूज़र ने अपलोड किए हैं जिसमें लिखा है उसकी कंट्री की लोकल कंप्लायंस के अनुसार यह रिस्ट्रिक्टेड है। अब ये यूज़र बेल्जियम से है और बेल्जियम के कानून के अनुसार वहाँ OKX exchange नहीं चलता। तो इस प्रकार ice network की मेहनत को एक EXCHANGE ने बिगाड़ दी, इसलिए ice network उस पर लीगल केस करने जा रहा है या करेगा। तो दूसरी ओर OKX exchange भी इतना फेमस है, प्रसिद्ध है, तो वो भी अपने बचाव में कुछ तो करेगा। परंतु OKX के लिए क्या ऐसा उचित करना रहेगा? मित्रों, ice network में OKX exchange का एड्रेस अगर आपने दिया है तो ice और OKX के बीच हुए इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलने तक इंतज़ार करना पड़ेगा। जिन्होंने metamask और trust wallet में अपने ice टोकन लिए हैं उनको अभी चिंता करने की ज़रूरत नहीं लगती है, क्योंकि वो डिसेंट्रलाइज्ड EXCHANGE है। ice ऐप में से कॉइन निकाल लेने से फ़र्क सिर्फ उतना ही पड़ेगा कि भविष्य में ice network में आप वैलिडेटर नहीं बन सकेंगे। ice network की अपडेट्स के अनुसार ice network ने OKX के अलावा गेट आई ओ, पैनकेक स्वैप और यूनिस्वैप से भी लिस्टिंग के लिए कोलैबोरेशन किया है। तो हे प्यारे दर्शकों, अब लगता है ना कि भारत सरकार के फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट FIU ने उन क्रिप्टो एक्सचेंजों को क्यों नोटिस दी है। भारत में एक और सरकार क्रिप्टो करेंसी को विनियमित करने की यंत्रणा पर विचार कर रही है, तो दूसरी ओर सुप्रीम कोर्ट सामान्य नागरिकों को क्रिप्टो के फ्रॉड से बचाने और क्रिप्टो करेंसी के दुरुपयोग को रोकने के लिए उचित उपाय चाहती है। क्रिप्टो करेंसी को विनियमित करने के लिए अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। सरकार श्री ने सुप्रीम कोर्ट से चार सप्ताह का और समय मांगा है, इसलिए फरवरी के एंड तक वेट करना उचित रहेगा। अब वीडियो के मुख्य विषय पर आ जाते हैं। आप पाई के पायोनियर हैं तो ये सोचो कि अगर pi network ऐसे कोई EXCHANGE के चक्कर में आ जाता और ऐसा कोई EXCHANGE निर्दोष पायोनियर की इतने सालों की तपस्या से बनाए हुए पाई को खा जाता तो भाई बड़ा दुख होता, हृदय विषाद से भर जाता है ना। परंतु हृदय को प्रफुल्लित रखने के लिए, मन में उल्लास का वातावरण रखने के लिए सबसे आवश्यक चीज़ है ज्ञान। तो ज्ञान प्राप्ति करते रहें, नया नया जानते रहें और प्रसन्न रहें, metamitra से जुड़े रहें। मेरा मित्र metamitra. जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।